हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहित और आप देख रहे हैं आपका अपना फेवरेट Hair Transplant, no बकवास, ओनली ज्ञान चैनल। दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Manoj Tiwari के बारे में, जो कि करंटली दिल्ली में एमपी हैं और दिल्ली के अंदर इलेक्शन आने वाले हैं, तो वो दिल्ली के सीएम का एक फेस है। अगर दिल्ली के अंदर बीजेपी सरकार बनाती है तो Manoj Tiwari जो है सीएम बन जाएंगे दिल्ली के। लेकिन मुझे लगता है कि जिस तरीके की Manoj Tiwari की हरकतें हैं, जिस तरीके वो भाषण देते हैं, कभी झूठ कभी और झूठ, कभी उससे भी ज़्यादा झूठ, सच तो वो कभी बोलते नहीं है, वो दिल्ली के सीएम बनने लायक नहीं है और दिल्ली के सीएम वो बनेंगे भी नहीं। चाहे मोदी लहर आप सब लोग कितना भी बोलते रहो, चाहे आप लोग कमेंट सेक्शन में आकर मुझे कितना भी उल्टा सीधा बोलो, मैं सीधा आप लोगों को ब्लॉक करूंगा और इससे ज़्यादा कुछ नहीं। लेकिन वो दिल्ली का सीएम बनने के लायक नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी वेल डिजर्विंग एक कैंडिडेट हैं दिल्ली के अंदर, जो करंट दिल्ली के सीएम हैं। Manoj Tiwari जी के बारे में आप लोगों को कुछ बोलना चाहूँगा कि उन्होंने एक शख्स हैं जिन्हों हम पप्पू के नाम से जानते हैं, धीरे धीरे करके Manoj Tiwari पप्पू से भी आगे बढ़ते जा रहे हैं। मुझे लगता है कि वो दुनिया के पप्पू बन जाएंगे आगे चलकर। खैर, अब आपको समझ आ गया होगा कि मैं Manoj Tiwari के बारे में कितना अच्छा सोचता हूं। अब बात कर लेते हैं उनके Hair Transplant की। Manoj Tiwari जो है bigboss में भी आ चुके हैं एक बार। Manoj Tiwari बिहार के बहुत अच्छे सिंगर हैं, बहुत अच्छे गाने गाते हैं, बहुत अच्छा डांस करते हैं। लेकिन यहाँ पर डांस, सिंगिंग, उनकी पॉलिटिकल बातों के लिए ये वीडियो नहीं है। ये वीडियो इसलिए है ताकि मैं बता सकूँ आप सब लोगों को जिन्हें पता नहीं है कि Manoj Tiwari जी जो है वो गंजे हैं और वो hair wig का यूज करते हैं। जी हाँ दोस्तों, वो bigboss के अंदर भी आ चुके हैं और उस टाइम भी वो हल्के हल्के गंजे होते जा रहे थे। bigboss में भी उन्होंने आकर अपना कुछ आक्रामक रूप दिखाया था। जब उन्हें किसी ने कुछ कहा तो काफी गुस्से में भी आ गए थे। Manoj Tiwari जी की विग के बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। Manoj Tiwari की विग जो है बहुत अच्छी क्वालिटी की है। अराउंड 50,000 से लेकर के 70,000 तक के बीच में उन्होंने विग की क्वालिटी होगी, इतने की पक्का मिलती ही होगी। मगर पता नहीं उन्होंने पैसों से खरीदी है या फिर उनको गिफ्ट में ही मिल गई होगी, क्योंकि ये सब लोग जो है सेलिब्रिटी हैं, एक फोटो खिंचवाते हैं, फोटो टंगवा देते हैं दुकान के अंदर, तो इन्हों का चल जाता है। दुकानदार भी खुश हो जाता है क्योंकि Manoj Tiwari जी के नाम से ग्राहक आएंगे, कस्टमर आएंगे कि उन्होंने अपना करवाया है। या फिर इन्हों का इतना बड़ा फेस होता है कि सामने वाला इन्हें कुछ चीज गिफ्ट करने में अपनी शान समझता है। मगर मुझे ऐसा लगता है कि Manoj Tiwari जी ने अपने पैसों से ही विग खरीदी होगी। अगर दोस्तों आप सब लोगों को विग लेनी है तो आप दिल्ली के अंदर बहुत सारी मार्केट है, थोक मार्केट या फिर किसी और एरिया में थोक मार्केट होंगी जहां पर ये विग मिलती है, आप वहां पर से जाकर विग ले सकते हो। आपको इतनी महंगी विग लेने की जरूरत नहीं है। विग जो है 10,000 रुपये तक की भी बहुत अच्छी विग आप लोगों को मार्केट के अंदर अवेलेबल है, जो आपके ऊपर बहुत अच्छे तरीके से सूट करेगी। लेकिन अगर वही विग को लेने के लिए आप किसी अच्छे क्लिनिक में जाते हैं, फॉर एग्जांपल मेरी ये वीडियो चल रही है, इससे पहले कोई ना कोई ऐड जरूर आई होगी। जब भी मैं देखता हूँ तो एक ऐड जरूर आती है जिसके अंदर की एक बंदा बहुत तगड़ा बॉडी बिल्डर बंदा आता है टी शर्ट में, और वो गंजा होता है, पहले देखता है अपने बाल ऐसे ऐसे करके और फिर hair wig लगाते हैं, उसके बाद hair patch लगाते हैं, hair patch लगाने के बाद वो चश्मा लगाता है, स्टाइल में देखता है बॉडी वॉडी से यूं करके। वो अगर जब आप इस तरीके के किसी भी क्लिनिक में जाते हो तो वहाँ पर तो महंगा हो गया क्योंकि एम्बियंस है, खर्चा है इसका उसका इन सब का। ठीक है दोस्तों, तो आप थोक मार्केट में जाओ, वहाँ से विग खरीदो और किसी नाई के पास आकर के उसको अपने सर के अंदर इम्प्लीमेंट करवाओ, उससे आपका खर्चा बहुत ज़्यादा बचने वाला है। Manoj Tiwari जो है bigboss से निकलने के बाद कुछ एक साल के अराउंड रुके और उसके बाद ही उन्होंने अपना hair patch का इस्तेमाल करना स्टार्ट कर दिया। जी हाँ दोस्तों, अगर जो आपको लगता है कि ऐसा नहीं है तो मैं आप लोगों को कुछ फोटोग्राफ दिखाता हूँ जहाँ पर आपको समझ आएगा कि पहले क्या डेंसिटी थी और अब क्या डेंसिटी है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इस फोटोग्राफ में Manoj Tiwari की हेयर लाइन कितनी अलग हो गई है, जो फोटोग्राफ अभी आपने देखी थी उसके कंपैरिजन में, मतलब कि हेयर लाइन वापस आ गई है, बाल फिर से वापस आ गए हैं। और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि Manoj Tiwari एक ऐसे बंदे हैं जिन्होंने कि दिल्ली के अंदर किसी क्लिनिक की ओपनिंग भी की थी, मगर परंतु पता नहीं क्यों वहां के डॉक्टर लोगों ने Manoj Tiwari का Hair Transplant नहीं किया या उन्हें सजेस्ट नहीं किया। उसके अलग अलग कारण हो सकते हैं, Manoj Tiwari इंटरेस्टेड नहीं है या फिर Manoj Tiwari जी के पास टाइम नहीं है। मगर आप लोगों को आज की वीडियो में समझ आ गया होगा, पहली बात कि Manoj Tiwari जी टकले हैं, hair wig का इस्तेमाल करते हैं, और दूसरी बात Manoj Tiwari जी बिल्कुल भी लायक नहीं है दिल्ली के सीएम बनने के लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, अगर आप दोनों बातों से एग्री करते हो तो इस वीडियो को शेयर कर दो जहां पर भी आप लोगों को करना है। तब तक के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye, take care.